Hello students, myself Abhishek Agarwal और स्वागत करता हूं आपका आप ही के चैनल Magnet Brains पर। एक ऐसा चैनल जो दो चार पांच चैप्टर नहीं बल्कि जितने चैप्टर आपके सिलेबस में हैं, जितने चैप्टर सीबीएसई काट चुका है या जितने टॉपिक सीबीएसई रिड्यूस कर चुका है, उन सभी के वीडियोस आप तक पहुंचाए जाते हैं absolutely free of cost. Quality education दी जाती है Magnet Brains के चैनल पर बिल्कुल मुफ्त में। स्वागत करता हूं Magnet Brains पर। और क्लास 10th chemistry का फिफ्थ चैप्टर यानी कि आखिरी chapter periodic classification of elements में हम लोग जो बात कर रहे थे वो बात कर रहे थे अर्लियर अटेम्प्ट्स की। अर्लियर अटेम्प्ट्स मतलब एलिमेंट्स को क्लासिफाई करने के लिए पुराने साइंटिस्टों ने क्या जदोजहद की, क्या मेहनत की और क्या उनके मन में आइडिया आया, उस आइडिया को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं और उन्हीं आइडिया के साथ उनकी लिमिटेशंस को डिस्कस कर रहे हैं जो वजह बनी उनके उन कंसेप्ट को या उनके उन लॉस को खारिज करने की वजह। तो वो क्यों खारिज कर दिए गए, क्या उनमें गलतियां थी, वो सब हम अर्लियर अटेम्प्ट्स में देख रहे हैं, जिसमें हम ऑलरेडी बच्चों दो चीजें, एक डॉबिनर लॉ ऑफ ट्राइड्स और एक न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव्स पिछले वीडियो में देख चुके। इस वीडियो में हम बात करेंगे लोथर मेयर के कर्व की, lother meyer's curve. अब कई लोग बोलेंगे कि सर ये एनसीईआरटी में नहीं है टॉपिक, हकीकत भी है, लोथर मेयर के बारे में बस एक लाइन दे दी गई है, दो लाइन दे दी गई है, इलेवेंथ में भी बस एक पैराग्राफ दे दिया गया है। आपको लोथर मेयर बहुत डिटेल में है नहीं, लेकिन मैं आपको बता दूं एक बात, लोथर मेयर के बाद पढ़ाया जाता है मेंडलीफ पीरियोडिक टेबल, और मेंडलीफ पीरियोडिक टेबल को बनाने के लिए एक लॉ बनाया था मेंडलीफ साहब ने, जिसका नाम था मेंडलीफ पीरियोडिक लॉ। ठीक है, उस लॉ का जो बेस था, मतलब उस लॉ का जो फंडामेंटल प्रिंसिपल था, उस प्रिंसिपल की शुरुआत, मतलब उस प्रिंसिपल का इनिशिएटिव हिंट लोथर मेयर के कर्व में ही मिल गई थी। मतलब आप कह सकते हो ऐसा कि मेंडलीफ ने जिस लॉ के दम पे टेबल बनाया है, मेंडलीफ पीरियोडिक टेबल, बड़ा फेमस टेबल है वो और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मेंडलीफ के टॉपिक में से आते हैं, वो मेंडलीफ का पीरियोडिक टेबल या periodic law Lothar Meyer curve की वजह से ही बन पाया। अगर लोथर मेयर कर्व नहीं होता ना, तो यह मानकर चलो कि मेंडलीफ का पीरियोडिक लॉ बन ही नहीं पाता और फिर टेबल ही नहीं बनता। तो मेंडलीफ का टेबल जो कई सालों तक माना गया क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स की कैटेगरी में, वो होता ही नहीं अगर लोथर मेयर कर्व नहीं होता। तो लोथर मेयर कर्व की अपनी इंपॉर्टेंस है। हालांकि हमारी बुक्स, हमारा सिलेबस, हमारा कोर्स कंटेंट इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देता लोथर मेयर कर्व को, लेकिन मैं आपको बताता हूं, मैं बहुत इंपॉर्टेंस देता हूं लोथर मेयर कर्व को, और मैं आपको बताऊंगा लोथर मेयर कर्व में होगा क्या और क्या चीजें होती हैं। अब समझना मेरी बात को।
Lothar Meyer क्या कर रहे थे? He was, he conducted an experiment, जिस एक्सपेरिमेंट में वो ये देखना चाहते थे कि किसी भी एलिमेंट के जो एटम्स होंगे, जाहिर सी बात है जो एलिमेंट है वो एटम से बना होगा, उसके एटॉमिक वॉल्यूम पर क्या असर होगा अगर एटॉमिक मास चेंज कर दिया जाए तो। मतलब अगर एटॉमिक मास चेंज करते दिया जाए, बढ़ा दिया जाए, तो एटॉमिक वॉल्यूम क्या होगा, क्या बढ़ेगा? अब नॉर्मल चीज हम लोग क्या मानते हैं कि सर अगर किसी का मास बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है उसका वॉल्यूम भी बढ़ना चाहिए। तो हम लोग लिख देते हैं ऐसा, आ, हम लोग ऐसा लिख देते हैं डेंसिटी के फॉर्मूले से पहले that mass, whatever the mass of a substance we are having, that mass is directly proportional to volume, हम ऐसा लिख देते हैं। तो क्लियर हो गया कि भैया अगर मास बढ़ेगा तो वॉल्यूम भी बढ़ेगा, और ये बात बिल्कुल सही भी है, लॉजिकली सही भी है। मास बढ़ेगा तो वॉल्यूम भी बढ़ेगा। अगर चीजों का आप वजन बढ़ाते जाओगे तो उनको घेरने के लिए ज्यादा जगह चाहिए रहेंगी, मतलब ज्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करेंगे, मतलब उनका वॉल्यूम भी ज्यादा ही होगा। तो mass is directly proportional to volume, ये बात तो सही है। हम अपने एग्जांपल ले ले, भाई साहब हम ज्यादा खाना खाएँगे हमारा मास बढ़ेगा, वेट बढ़ेगा, और वेट बढ़ेगा तो हमारा वॉल्यूम भी बढ़ेगा, मोटे हो जाएँगे ना, फिर ज्यादा जगह चाहिए बैठने लेटने के लिए, समझ रहे हो? हम कम मास होगा, कम खाना खाएँगे तो कम मास होगा, कम मास होगा तो कम जगह घेरेंगे, तो हमारा वॉल्यूम भी कम होगा। तो जिनका मास ज्यादा है उनका ज्यादा वॉल्यूम होता है, मोटे लोगों का, जिनका मास कम है उनका वॉल्यूम भी कम है। तो ये बात तो जनरली सही है, समझ में आती है, प्रैक्टिकल लाइफ में हम भी मानते हैं कि सर सही बोल रहे हो, मास बढ़ेगा तो वॉल्यूम भी बढ़ेगा, ये बिल्कुल सही है। और इसी से डेंसिटी का फॉर्मूला आता है। फिर क्या करते हो, मास प्रोपोर्शनलिटी का साइन ओपन अप कर देते हो, एक फॉर, एक, कांस्टेंट ले आते हो, कांस्टेंट को क्या नाम देते हो, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, ये कांस्टेंट होता है डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। तो फिर डेंसिटी इनटू वॉल्यूम ये आपका फॉर्मूला आ जाता है मास का। और फिर यहाँ से डेंसिटी का फॉर्मूला भी निकाल लेते हो, करा होगा ये, क्या फॉर्मूला आता है डेंसिटी का पता है, मास बाय वॉल्यूम। तो ये वॉल्यूम नीचे आ जाएगा, इधर जाएगा तो, तो it will become mass divided by volume, so it will become mass divided by volume. ये आ गया आपका डेंसिटी का फॉर्मूला। तो ये आपका फॉर्मूला आ गया किसका, डेंसिटी का, ये आ गया आपका फॉर्मूला। ये कहता है मास और वॉल्यूम का रिलेशन जनरल चीजों के लिए, जनरल मतलब सिंपल मैटर के लिए। अब लोथर मेयर क्या देखना चाहते थे, क्या यही प्रिंसिपल, क्या यही फॉर्मूला, यही कंसेप्ट एलिमेंट जिनसे बने हैं यानी कि एटम्स, उन पर भी लगता है?
हालांकि ये वो एक्सपेरिमेंट क्यों कर रहे थे, क्या वो इसे क्लासिफिकेशन करना चाहते थे, क्या वो एलिमेंट की कोई और प्रॉपर्टी बताना चाहते थे, क्या वो एलिमेंट की जगह बताना चाहते थे कि इनको इस तरीके से आप स्टडी कर सकते हो और इस जगह पर लोकेट कर सकते हो, ये कहीं जिक्र नहीं है। सिर्फ एक जिक्र है कि उनने मास और वॉल्यूम के बीच में रिलेशनशिप डेवलप किया एटम को लेकर, एटम के मास का एटम के वॉल्यूम के बीच में रिलेशनशिप डेवलप किया। और इस डेवलपमेंट में उनको बड़ा ही एक बहुत ही एक यूनिक ट्रेंड मिला, यूनिक ट्रेंड मिला। मतलब हम जो मानते हैं कि mass is directly proportional to volume, जो हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में किसी भी मैटर पे लागू हो सकता है, जो हम पर भी लागू होता है, ऐसा सीधे सीधे तौर पर एटम पे लागू नहीं हुआ। एटम पे ऐसा बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसे लागू नहीं हुआ। यह बात लोथर मेयर ने पहले पता करी। तो हमने लोथर मेयर साहब से पूछा कि लोथर मेयर साहब अगर ये लागू नहीं हुआ तो फिर लागू हुआ क्या, मतलब what is the relation between atomic volume with respect to atomic mass, क्या रिलेशन है? तो उनने कहा कि बेटा एटम का जैसे जैसे मास बढ़ेगा, एटम का जैसे जैसे मास बढ़ेगा वैसे वैसे उसका वॉल्यूम भी बढ़ेगा, लेकिन वो पीरियोडिकली बढ़ेगा। हमने कहा सर एक मिनट, ये बात समझ में नहीं आई, पीरियोडिकली मतलब? उनने कहा आप इस रिलेशन से क्या समझते हो? तो हमने कहा सर इस रिलेशन से हम ये समझते हैं कि मास बढ़ेगा तो वॉल्यूम भी बढ़ेगा, और जितना जितना मास बढ़ता जाएगा उतना उतना वॉल्यूम भी बढ़ता जाएगा। तो उनने कहा ठीक है, एक, एक चीज में एटम के साथ भी यही होगा, लेकिन एटम के मास के साथ एटम का वॉल्यूम सीधे सीधे नहीं बढ़ेगा, पीरियोडिकली बढ़ेगा। हमने कहा सर पीरियोडिकली मतलब? तो उनने कहा कुछ हद तक बढ़ेगा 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 बढ़ेगा, फिर एकदम से कम हो जाएगा। फिर हमने कहा फिर, फिर कम होता रहेगा? बोले कि नहीं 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 नहीं, फिर तो बढ़ना ही चाहिए ना मास के साथ, तो फिर बढ़ेगा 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 बढ़ेगा, पीक पॉइंट पे पहुंचेगा, फिर कम हो जाएगा, फिर बढ़ेगा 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 बढ़ेगा, फिर कम हो जाएगा। मतलब एटॉमिक वॉल्यूम पीरियोडिकली बढ़ता जाएगा, पीरियोडिकली मास तो बढ़ता जाएगा लेकिन वॉल्यूम एक स्ट्रेट लाइन में नहीं बढ़ेगा, बल्कि पीक्स बनाता रहेगा, माउंटेन्स बनाता रहेगा और पीरियोडिकली बढ़ेगा। मतलब जैसे सपोज करो मास है और मास को ऐसे अगर मैं लिखता हूं तो ऐसे बढ़ता जाएगा, तो उसका वॉल्यूम क्या होगा? वॉल्यूम अगर इस एक्सिस पे बनाऊं तो वॉल्यूम क्या होगा? बढ़ेगा बढ़ेगा बढ़ेगा, फिर कम हो जाएगा, फिर बढ़ेगा बढ़ेगा बढ़ेगा, फिर कम हो जाएगा, फिर बढ़ेगा बढ़ेगा बढ़ेगा, फिर कम हो जाएगा, ऐसे चलता जाएगा। यह पीरियोडिकल चेंज है। हमने कहा सर पीरियोडिकल चेंज मतलब ये चेंज समझ में नहीं आया, मतलब ये क्या है पीरियोडिकल, आप बार बार बोल रहे हो, इसका मतलब क्या है? उनने कहा बहुत सारे चेंजेस हमारे आसपास होते हैं जो पीरियोडिकल है। जैसे फॉर एग्जांपल संडे का आना, हमें मालूम है हर संडे गुजर जाने के छह दिन बाद से वापस संडे आ जाता है। संडे चला गया, उसके छह दिन बाद और निकाल दो, छह दिन और निकाल दो, छह दिन बाद जो सातवां दिन होगा वो फिर से संडे होगा। हर बार संडे सातवें दिन रिपीट होता जाएगा। तो क्या हो गया संडे का आना? पीरियोडिक चेंज। फरवरी मंथ का आना is a periodic change. Her February जाने के ग्यारह महीने बाद फिर से फरवरी आ जाती है, ट्वेल्थ मंथ फिर से फरवरी हो जाता है। यह पीरियोडिक चेंज है। मतलब पीरियोडिक चेंज का मतलब क्या है? वो चीजें जो समय के साथ बदले और वापस रिपीट भी करे, वो चीजें जो समय के साथ बदले और वापस रिपीट भी करें, ऐसे चेंज को पीरियोडिक चेंज बोल देते हैं। कौन सा चेंज? Periodic change. और उनने कहा एटॉमिक वॉल्यूम भी ऐसे ही करेगा। कौन? Atomic volume. मास नहीं करेगा, मास तो बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा, लेकिन वॉल्यूम वेरिएशंस लाएगा, बढ़ बढ़ के बढ़ बढ़ के पीक पॉइंट पे पहुंचेगा, फिर एकदम से कम हो जाएगा, फिर बढ़ बढ़ के बढ़ बढ़ के पीक पॉइंट पे पहुंचेगा, फिर कम हो जाएगा। बढ़ना भी चेंज होगा, लेकिन ये बढ़ा हुआ मास, ये जो बढ़ा हुआ वॉल्यूम है ये रिपीट भी होगा। फिर जो घट गया वॉल्यूम तो वो बॉटम पॉइंट भी बनाएगा, और ये घटा हुआ वॉल्यूम रिपीट भी होगा बाद में चल के, और ये with respect to atomic mass होगा। यहां टाइम नहीं होगा, यहां विद रिस्पेक्ट टू सारे चेंजेस ये एटॉमिक मास के दम पर किए जाएंगे, एटॉमिक मास के दम पे। सो ये एक पीरियोडिक चेंज माना जाएगा। और बोला गया कि ओवरऑल अगर आप इसका ट्रेंड देखोगे तो आप ये कह सकते हो कि वॉल्यूम ओवरऑल तो बढ़ेगा। हमने कहा सर ऐसा कैसे बोल रहे हो आप बढ़ेगा, हमें तो लग रहा है कोई चीज आप बोल रहे हो अगर बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, फिर कम हो रही है, और फिर अगर बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है और फिर कम हो रही है, तो हमारे लिए तो वो चीज वही है, मतलब बढ़ भी रही है, कम भी हो रही है, फिर बढ़ भी रही है, फिर कम भी हो रही है, मतलब चीज तो कहीं जा ही नहीं रही। तो आप ये कह सकते हो ओवरऑल ट्रेंड तो बढ़ेगा ही। वो इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जब मैं कहता हूं कि बढ़ गया, बढ़ गया, बढ़ गया, बढ़ गया, बढ़ गया, और फिर एकदम से वॉल्यूम अगर कम हो गया, फिर दूसरी बार दूसरा पीक बनाया, दूसरा माउंटेन बनाया, बढ़ गया, बढ़ गया, बढ़ गया और फिर कम हो गया। कितनी बार कम हो गया? एक बार इस पीक में कम हुआ और एक बार दूसरी पीक में कम हुआ, लेकिन दूसरी पीक में जितना कम हुआ ना, वो पहली पीक वाले से कम कम हुआ। मतलब जो पहला माउंटेन बना था उसमें जितना कम हुआ था उतना कम नहीं हुआ, उससे कम कम हुआ। I hope मेरी आ, मतलब इस वर्ड को समझ पाए, उस कम कम हुआ, उतना कम नहीं हुआ, उससे कम कम हुआ। मेरी भावनाएं समझो, शब्दों पे ज्यादा मत जाओ। मतलब अगर मैं ये कह रहा हूं, सपोज करो आ, ये चीज तो मास और डेंसिटी का फॉर्मूला इसमें कुछ है नहीं, तो इसको मैं इरेज कर देता हूं। आप चाहो तो एक स्क्रीनशॉट ले लो ताकि मेरे को जगह मिल जाए। स्क्रीनशॉट लो आप एक बार, ठीक है। मैं क्या कहना चाहता हूं देखो, जैसे उनने कहा कि सर ये वॉल्यूम है किसका, एटम का वॉल्यूम है, एटॉमिक वॉल्यूम। हालांकि असली कर्व वो है, मैं अभी समझाऊंगा उस कर्व को, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि कर्व में निकला क्या था, कंक्लूजन क्या ड्रॉन हुआ था, वो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एटॉमिक मास है यहां पर and this is atomic volume. Atomic mass यहां से यहां बढ़ता जाएगा, ठीक है, ऐसे एक्स एक्सिस पे, और वाई एक्सिस पे मैंने क्या बना दिया, atomic volume. This is atomic volume, ठीक है। अब उनने क्या बोला, सर मास तो एटम का बढ़ता जाएगा, बिल्कुल बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा, मास तो एटम का बढ़ता ही जाएगा, लेकिन वॉल्यूम में जो चेंजेस आएंगे वो पीरियोडिकल आएंगे। हमने कहा ठीक है भैया देख लेते। पीरियोडिकल का मतलब क्या है, जैसे यहां पर किसी का एक पर्टिकुलर मास है और उस पर्टिकुलर मास पर उस एटम का ये वाला वॉल्यूम है, इतना वॉल्यूम है, ठीक है। अब इससे क्या होगा, वो थोड़ा सा जैसे मास बढ़ेगा तो थोड़ा सा कम होगा, कम होगा, कम होगा, कम होगा, ये बना लिया बॉटम मोस्ट पॉइंट। इस वाले मास का इतना कम वॉल्यूम है, वॉल्यूम कम है, लेकिन अब वॉल्यूम फिर एकदम से शूट अप हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ये देखो एकदम से बढ़ गया, फिर इसने ये पीक पॉइंट बना लिया। इस दौरान आप देखोगे कि मास बढ़ता ही जाएगा, फिर थोड़े और दूर तक मास गया और फिर उसके बाद वॉल्यूम कम होने लगा, कम होने लगा, कम होने लगा, कम होने लगा, ये देखो कम होने लगा। फिर क्या हुआ, फिर एकदम से शूट अप हो गया और फिर से एकदम से बढ़ गया। फिर क्या हुआ, कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ और यहां कम हो गया। फिर क्या हुआ, फिर एकदम से शूट अप हो गया, फिर बढ़ गया। फिर क्या हुआ, फिर कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, फिर ये कम हुआ। अब आप देख रहे हो ये एग्जैक्ट ग्राफ नहीं है लोथर मेयर का, बस मैं आपको बता रहा हूं कि उसका कंक्लूजन क्या निकला था इससे। अब उनने ये कहा कि भाई साहब एटॉमिक वॉल्यूम का जो बढ़ोतरी है, जो बढ़ने का क्रम है, जो बढ़ने का ट्रेंड है, वो बढ़ने का ट्रेंड जारी रहेगा, मतलब बढ़ेगा तो सही। तो आप देखो कितने पीक पॉइंट्स आए आपके पास, आपके पास देखो कितने प्रकार के पीक पॉइंट्स आए। अगर आप पीक पॉइंट्स की मुझसे बात करो तो ये एक पीक पॉइंट है, ये एक पीक पॉइंट है, ये एक पीक पॉइंट है, तो बढ़ ये जा, जारी है ना, मतलब हायर वॉल्यूम्स आ रहे हैं ना आपके पास मास के साथ, तो ये रिपीट कर रहा है, पीक पॉइंट्स रिपीट कर रहा है अपने आप को और चेंज भी कर रहा है। चेंज क्यों कर रहा है? क्योंकि यहां पर आपका वॉल्यूम बार बार चेंज भी हो रहा है। और देखो बॉटम मोस्ट पॉइंट भी अगर आप देखो, कौन से पॉइंट, बॉटम मोस्ट पॉइंट, तो ये भी बॉटम मोस्ट पॉइंट भी अपने आप को रिपीट कर रहे हैं, तो ये बॉटम मोस्ट पॉइंट भी अपने आप को रिपीट कर रहा है। तो इस, इस चेंज को आप बोलते हो पीरियोडिक चेंज। मास नहीं है, मास तो सीधा सीधा चल रहा है, मास तो बोल रहा है भाई साहब मैं तो बढ़ता ही जा रहा हूं, लेकिन वॉल्यूम ऊपर नीचे जा रहा है, मतलब वॉल्यूम पीरियोडिकली चेंज हो रहा है।
हां, यह बात जरूर है कि ओवरऑल अगर आप ट्रेंड देखोगे इनका तो ओवरऑल ट्रेंड आपको बढ़ता हुआ मिलेगा। ओवरऑल अगर आप ट्रेंड देखो इनका तो ओवरऑल ट्रेंड आपको बढ़ता हुआ मिलेगा। क्यों ओवरऑल ट्रेंड बढ़ा, बढ़ा हुआ मिलेगा? क्योंकि वॉल्यूम कम जरूर हो रहा है, दूसरी बार भी कम हो रहा है, तीसरी बार में भी कम हो रहा है। ये मान लो पहली बार था, ये दूसरी बार था, ये तीसरी बार था और ये चौथी बार कम हुआ है, लेकिन हर बार जो कमी आ रही है वो उतनी कमी नहीं आ रही जितनी पहली बार वाले में कमी आ रही है। दूसरे वाले का बॉटम पॉइंट देखो, जो दूसरे वाले का बॉटम पॉइंट है वो पहले वाले से ऊपर है। कम हुआ मैं मानता हूं, लेकिन वॉल्यूम उतना कम नहीं हुआ जितना पहले वाले पीक में कम हुआ है। <coughs> तीसरे वाले में भी कम हुआ, मैं मानता हूं, ये थर्ड पीक आपको दिख रहा होगा तो थर्ड पीक में भी कम हुआ है, मैं मानता हूं, लेकिन उतना कम नहीं हुआ जितना पहले और दूसरे में कम हुआ है। तो ओवरऑल तो वॉल्यूम बढ़ रहा है, बस ये कम होने वाली जो ट्रेंड है ये जरूर आता है, लेकिन एग्जैक्टली उतना कम नहीं होता जितना पिछली बार वालों की वजह, जितना पिछले बार वालों के एलिमेंट में एटॉमिक वॉल्यूम कम हुआ था, उससे कम कम होता है, कम कम होता है, कम होता है लेकिन कम कम होता है। और जो पीक पॉइंट्स है अगर उनको देखो, ये पहला पीक वन, ये दूसरा, ये टू और ये तीसरा पीक। पीक भी देखोगे तो पिछली बार वाले से ज्यादा पीक है, मतलब ये सेकंड का जो पीक पॉइंट है वो पहले वाले के पीक पॉइंट से ज्यादा है, सेकंड वाले का, थर्ड वाले का इन दोनों से ज्यादा है। तो ओवरऑल वॉल्यूम आप देखोगे कि अप ट्रेंड को ही फॉलो कर रहा है, फ्लक्चुएटिंग फॉर्म में फॉलो कर रहा है लेकिन अप ट्रेंड ही फॉलो कर रहा है। ये रिलेशन होता है इसका। तो हमारी ये बात भी सही है कि mass is directly proportional to volume भी फॉलो हो रहा है, क्योंकि ये दुनिया के हर मैटर के लिए फॉलो होता है, तो ये एटम के लिए भी फॉलो होता है। बस इतना कह सकते हो, not directly, सीधे तौर पे फॉलो नहीं होता, फ्लक्चुएटिंग रूप में फॉलो होता है, फ्लक्चुएटिंग रूप में। और ये फ्लक्चुएटिंग रूप जो होता है ना, इसको पीरियोडिक चेंज बोलते हो। This is called your periodic change. तो ये जो फ्लक्चुएटिंग चेंज आ रहा है, this is called the periodic change. ये आपका सार है, ये आपका समरी है, ये आपका कंक्लूजन है। ये है सही ग्राफ लोथर मेयर का एक्चुअली। अब आप देखो इसमें लगभग आपको कर्व वैसे ही मिल रहे होंगे, थोड़े बहुत वेरिएशंस नीचे हैं, लेकिन आप देखो ऑलमोस्ट कर्व आपको वैसे ही दिख रहे होंगे। पीक पॉइंट को देखो, अच्छी बात बताता हूं, पीक पॉइंट को देखो आप, ये एक पीक पॉइंट है इस वाले कर्व का, ये एक पीक पॉइंट है इस वाले कर्व का, ये एक पीक पॉइंट है इस वाले कर्व का, ये एक पीक पॉइंट है इस वाले कर्व का, ये एक पीक पॉइंट है इस वाले कर्व। कह सकता हूं अपने अपने फ्लक्चुएशंस में या अपने अपने माउंटेन्स, इनको कह दो पहाड़ बने हुए ना, ये अपने अपने पहाड़ में ये सब करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स है। क्यों? क्योंकि ये सभी पीक पॉइंट्स अपने अपने पहाड़ों में, तो ये पॉइंट करस्पॉन्डिंग है, मतलब इस पहाड़ का जो टॉप पॉइंट है वो इस पहाड़ का ये टॉप पॉइंट है, इस पहाड़ का ये टॉप पॉइंट है, हर माउंटेन का अपना एक टॉप पॉइंट है, तो हर पॉइंट करस्पॉन्डिंग हो गया, ये करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स हो गए।
और इस करस्पॉन्डिंग पॉइंट का इस्तेमाल किया किसने? मेंडलीफ ने। उनने कहा जो भी एक पीक में करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स होंगे, उन करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स पर जो भी एलिमेंट होंगे, कौन-कौन से एलिमेंट होंगे? लिथियम होगा, सोडियम होगा, पोटेशियम होगा, रूबिडियम होगा और सीशियम होगा। इन सब की प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज बोले तो फिजिकल एंड केमिकल, ये लगभग सेम होंगी, मतलब they are similar corresponding points. ये मेंडलीफ ने बोला। हालांकि बात मैं आगे बताता, लेकिन अभी आपको कर्व बता रहा हूं इसलिए मैं अभी एक्सप्लेन कर रहा हूं। करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स, पीक वाले सारे पीक वाले पॉइंट्स उठा लो, तो पीक वाले पॉइंट्स किसके पास है? लिथियम के पास है। किसके पास है? लिथियम के पास है, और सोडियम के पास है, और पोटेशियम के पास है, और रूबिडियम के पास है, और सीशियम के पास है। इन सब की प्रॉपर्टी मेंडलीफ ने कह दिया सेम होगी, क्योंकि इन सबके वॉल्यूम करस्पॉन्डिंगली ज्यादा हैं। करस्पॉन्डिंगली ज्यादा मतलब अपने अपनी माउंटेन में, अपने अपने फ्लक्चुएशन में ये सबसे ज्यादा है। जैसे लिथियम इस माउंटेन में सबसे ज्यादा है, सोडियम इस वाले माउंटेन में सबसे ज्यादा है, पोटेशियम इस वाले माउंटेन में सबसे ऊपर है, रूबिडियम इस वाले माउंटेन में सबसे ऊपर है, और सीशियम इस वाले माउंटेन में सबसे ऊपर है। तो सबके पीक पॉइंट्स जो होंगे इन सबकी प्रॉपर्टी समान होगी, सिमिलर होगी। और सिर्फ पीक पॉइंट की बात नहीं है, करस्पॉन्डिंग पॉइंट की बात है। करस्पॉन्डिंग का मतलब क्या होता है? जैसे एक काम करते हैं, ये आपको ये वाला एक और पॉइंट दिखाता हूं आपको। आपको ये वाला पॉइंट दिख रहा है इस पहाड़ पे, वो कहां है? इसके दूसरी वाली लाइन जो नीचे जाती है उसके इस साइड पर है। तो इसके लिए वो करस्पॉन्डिंग कहां होगा? यहां होगा। इसके लिए वो करस्पॉन्डिंग कहां होगा? यहां होगा। इसके लिए वो करस्पॉन्डिंग कहां होगा? ये होगा। आपको दिख रहा है रेड पॉइंट, ये सब रेड पॉइंट एक माउंटेन में एक ही पोजीशन पर आ रहे हैं, अपने अपने माउंटेन में सेम पोजीशन पे आ रहे हैं। इस माउंटेन में ये इस पोजीशन पर है तो इस माउंटेन में वही पोजीशन ये वाले रेड पॉइंट की है, उसी की इस वाले माउंटेन में ये वाले रेड पॉइंट की है, और इसी तरीके से इस वाले माउंटेन में ये रेड पॉइंट। तो ये करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स हो गए, ये करस्पॉन्डिंग हो गए। करस्पॉन्डिंग मतलब बिल्कुल उससे सिमिलर, उसकी जगह पर उससे सिमिलर। तो ये सिमिलर पॉइंट्स हैं। अब ये वाले वॉल्यूम का जो भी एलिमेंट होंगे, मान लो यहां पर अभी हम प्रेडिक्ट नहीं कर रहे, लेकिन मान लो यहां पर एलिमेंट ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, तो ए, बी, सी और डी आपस में सिमिलर प्रॉपर्टीज रखते होंगे, सिमिलर प्रॉपर्टीज रखते होंगे, सेम प्रॉपर्टी है। यह बात मेंडलीफ ने Lother Meyer's curve से पता कर ली थी, और यह बात Lother meyer's curve से इस तरीके से पता चल गई करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स की। तो ये लोथर मेयर का कर्व है, और आपको सिंपल, आपको कभी कर्व बनाने को नहीं आएगा, आप चिंता मत करो, एग्जाम में कभी क्वेश्चन नहीं आएगा draw the Lothar Meyer curve on this, uh, graph paper, ऐसा कुछ नहीं आएगा। ग्राफ अगर इन केस आ गया या ग्राफ नहीं भी आया तो लोथर मेयर साहब क्या कहना चाहते थे आप ये बता पाओ। तो भाई साहब लोथर मेयर साहब ये कहना चाहते थे कि मास के साथ साथ वॉल्यूम बढ़ेगा, ये तय है, सही बात है। ओवरऑल वॉल्यूम बढ़ ही रहा है क्योंकि हम देख ही रहे हैं, क्योंकि हर बार जो कमी आ रही है वो पिछली बार वाली कमी से कमी, कम कमी आ रही है और बढ़ोतरी उससे ज्यादा ही हो रही है, तो ओवरऑल वॉल्यूम बढ़ रहा है, लेकिन वो वॉल्यूम सीधे सीधे नहीं बढ़ रहा, फ्लक्चुएटिंग फॉर्म में बढ़ रहा है। और ये जो फ्लक्चुएटिंग फॉर्म में बढ़ना होता है ना, this is called periodic change. तो मतलब वॉल्यूम पीरियोडिकली चेंज हो रहा है किस पर? एटॉमिक मास के रिस्पेक्ट पे। तो with respect to atomic mass the atomic volume changes periodically, periodically वो चेंज करता है। और ये बात इस ग्राफ ने साबित भी कर दी। और इस ग्राफ से हमें यह भी पता चल गया कि जो करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स रहेंगे वो करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स क्या प्रॉपर्टी दिखाएंगे, तो करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स हमेशा सिमिलर प्रॉपर्टी दिखाएंगे। जैसे मैंने सारे पीक पॉइंट पकड़ लिए, ये सारे पीक पॉइंट है, इन सबकी प्रॉपर्टी बिल्कुल सेम रहेगी, ये मेंडलीफ ने बोला। और प्रैक्टिकली बता दूं होती भी है, आज तक इसकी प्रॉपर्टी सिमिलर होती है, आज तक जिस टाइम आप मेरा वीडियो देख रहे हो उस टाइम तक इनकी प्रॉपर्टी आपस में सेम है, बिल्कुल सेम है। इसलिए इनको ग्रुप वन में रखा है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में। अब कहां क्या होता है ग्रुप वन कैसे होता है वो अभी सब छोड़ो, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में सब बताऊंगा। ये जो एबीसीडी है, मैंने अभी तो इनको जज नहीं किया ये कौन से एलिमेंट है ना, मुझे करना है अभी, ठीक है, लेकिन ये जो भी एलिमेंट होंगे अभी तो फिलहाल मैंने उनको एबीसीडी नाम दे दिया, इन सबकी प्रॉपर्टी सेम होगी, सिमिलर होगी, not the same but the similar, exactly same नहीं है बट अप्रोक्सीमेटली सेम रहेंगी। कंसेप्ट क्लियर हुआ? Lother Meyer's curve की इंपॉर्टेंस कोई नहीं बताएगा इतना डिटेल में Lother meyer's curve, क्योंकि बोल दिया जाता है कि Lother meyer's curve हटाई दो, छोड़ ही दो, सीधे मेंडलीफ पर आ जाते हैं। Lother meyer's curve जरूरी है, तभी मेंडलीफ और तभी आपको मॉडर्न पीरियोडिक टेबल समझ में आएगा। अगर लोथर मेयर नहीं आया तो बस रटना पड़ेगा फिर आगे। रटने हम नहीं चाहते, हम चाहते हैं Magnet Brains के जितने सब्सक्राइबर्स और जितने व्यूवर्स है वो सब समझे कंसेप्ट को। क्लियर है? I hope सबको संपट पड़ी होगी। जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, हम आगे बात करते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा क्या, Lother meyer's curve पर सारी बातें। और Lother meyer's curve से अब कुछ पॉइंट्स और निकाल लेते हैं जो फॉलोइंग ऑब्जर्वेशंस थे, uh, फ्रॉम द कर्व, जो कर्व से, uh, बहुत सारे ऑब्जर्वेशंस आए थे। क्या क्या आए थे? Most electropositive element that is alkali metal, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium. याद है मैंने ये सब अलग से बनाया था, यहां लिखा था, याद है, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम और सीशियम, यही तो लिखा था मैंने। तो ये सब पता है क्या मेटल की कैटेगरी है, क्योंकि इनके वॉल्यूम सबसे ज्यादा है। They occupy the peak positions on the curve, peak positions थी उसकी कर्व पे।
Less electropositive, that is alkali earth metal, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium occupies the descending position on the curve. Descending मतलब उनकी थोड़ी सी जो पोजीशन रहेगी वो पीक पॉइंट से जस्ट नीचे वाली रहेगी। तो पीक पॉइंट से जो भी जस्ट नीचे वाला कर्व था, अगर मैं आपको कर्व दिखा पाऊं दोबारा तो, तो उस पे जो भी, अ, नेक्स्ट पोजीशन थी, मतलब ये जो पॉइंट्स मैंने आपको बताए थे ये सेकंड पोजीशन थी। सेकंड पोजीशन मतलब पीक के जस्ट बाद वाले जो मेटल आते हैं वो उनकी पोजीशन थी। जैसे ये सोडियम है तो ये वाला मैग्नीशियम हो गया, ठीक है, ये पोटेशियम है तो ये पोटेशियम के बाद ये वाला कैल्शियम हो गया, ये फिर, अ, मैग्नीशियम कैल्शियम, ये स्ट्रॉन्शियम हो गया, ये फिर बेरियम हो गया। इस तरीके से ये सेकंड पोजीशन है जो कि डिसेंडिंग पोजीशंस पर इनको आप रखोगे। क्लियर हो गया। उसके बाद उनने क्या कहा, metalloids, boron, silicon, tellurium, astatine etcetera and transition metals occupy bottom part of the curve. जो सबसे बॉटम पार्ट था ना कर्व का, उनपे ये सारे मेटलॉइड्स थे। मेटलॉइड्स किसे बोलते हैं? जो मेटल और नॉन मेटल दोनों की प्रॉपर्टीज दिखाते हो। तो मेटल और नॉन मेटल दोनों की प्रॉपर्टीज दिखाने वाले आपके मेटलॉइड होंगे। उसके बाद most electronegative that is halogen, fluorine, chlorine, bromine, iodine occupy the ascending position on the curve. जो असेंडिंग पोजीशन होगी कर्व पर वो हेलोजन से आ, की होगी, यानी कि फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन की होगी। अब मतलब इनकी सबसे कम पोजीशन होगी, सबसे नीचे होंगे क्योंकि इनका वॉल्यूम सबसे कम होता है। जो सबसे नीचे की पोजीशन होगी वो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट की होगी क्योंकि उनका वॉल्यूम सबसे कम होता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन की। ये वो सारे ऑब्जर्वेशन से जो lother meyer's curve से निकाले गए थे। लोथर मेयर ने इन ऑब्जर्वेशंस को देखा था, बट इसकी बहुत डिटेल स्टडी मेंडलीफ ने करी थी और इन स्टडी को करने के बाद lother meyer's curve को बहुत डिटेल में पढ़ने के बाद मेंडलीफ ने अपना एक मेंडलीफ पीरियोडिक टेबल की रचना की थी जो बहुत फेमस हुआ था केमिस्ट्री में। और उस टेबल के पीछे उन्होंने एक लॉ बताया था जिसको मेंडलीफ पीरियोडिक लॉ बोला था, जिसकी बात हम अगले वीडियो में करेंगे। स्क्रीनशॉट ले ताकि हम वीडियो को कंक्लूड कर सकें। तो ये हो गया हमारे पास lother meyer's curve को लेकर बात जो कि हमने आज इस वीडियो में देखी। अगले वीडियो में स्टूडेंट्स हम लोग बात करेंगे मेंडलीफ के पीरियोडिक लॉ की और मेंडलीफ के पीरियोडिक टेबल की। और जैसा कि आपको पता है Magnet Brains में क्लास फोर्थ से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे सब्जेक्ट्स के वीडियोस अवेलेबल हैं जो आपकी पढ़ाई को बेहतर बनाने के लिए magnet brains डॉट कॉम पर अवेलेबल हैं, जिनको आप वहां से एक्सेस कर सकते हो और इनसे जुड़े हुए नोट्स को भी डाउनलोड कर सकते हो। Thank you for watching us. Stay connected, stay educated, take care.